दीप, आईटीसी की तरह का ही एक स्टॉक दे रहा हूँ और वो है Aditya Birla capital, AB capital. और आपको लगेगा कि जैसा पिछली दिवाली पर हमने आईटीसी दिया था लगभग 220-25 के आसपास और 350 के टारगेट थे, वो सारे के सारे टारगेट आ गए और कई सालों तक आईटीसी चला नहीं। और सेम सिचुएशन AB Capital के साथ भी है। सबको लगता है इसके पास सब कुछ है फिर भी चलता क्यों नहीं, लेकिन हमें लगता है कि कई सालों के कंसोलिडेशन और इंतजार के बाद अब इसका वक्त आने की तैयारी में है। थोड़ा पेशेंस टेस्ट करेगा, हो सकता है आईटीसी की तरह अगले कुछ महीने आपको और थकाए पकाए, धीमे धीमे चले, ये सारी चीजें होंगी। एक टिपिकल इन्वेस्टमेंट स्टॉक में जो कुछ भी होता है वो सब कुछ इसमें हो सकता है। लेकिन क्यों खरीदना वो बता दूं, डाइवर्सिफाइड बिजनेस मॉडल है। कंपनी के पास एनबीएफसी फाइनेंस कंपनी का पूरा बड़ा कारोबार है, म्यूचुअल फंड का कारोबार इसके हिस्से में आता है, इंश्योरेंस है जिसमें हेल्थ, लाइफ, जनरल इंश्योरेंस सब कुछ है, और उसके ऊपर जो पेरेंटेज है स्ट्रॉन्ग बिरला ग्रुप की है। एक ही बड़ी दिक्कत थी जिस वजह से स्टॉक ये काफी लंबे समय से नहीं चल रहा था, वो आइडिया को लेकर के। अगर आइडिया डिफॉल्ट हो जाता है, बंद हो जाता है, तो उसकी जो लाइबिलिटी आएगी बिरला ग्रुप पर वो कैसे मैनेज की जाएगी, और अगर लाइबिलिटी आती है और उसकी वजह से अगर कहीं कोई इश्यू आता है तो सबसे पहले दिक्कत एनबीएफसी कंपनी पर आती है, फाइनेंशियल सर्विसेज पे आती है, क्योंकि उनकी रेटिंग बिगड़ने का और पैसे जो इनका रॉ मटेरियल पैसा है वो रेज करने में मुश्किल आ सकती है। अब क्योंकि ये सारी चीजें क्लियर हो चुकी है, सरकार ऑलरेडी स्टेक खरीद रही है आइडिया में, अब वो रिस्क खत्म हो गई, तो उसके बाद हमें लगता है कि AB Capital के लिए जो बड़ी मुश्किलें थी वो अब दूर हो चुकी है। वैल्यूएशंस बड़ा आकर्षक है, अगले साल के अर्निंग्स में 14 के पी मल्टीपल पर ट्रेड कर रहा है, अट्ठाईस हजार करोड़ की मार्केट कैप वाली कंपनी है, इसमें सब कुछ वो है जो एक स्टॉक को आगे बढ़ने के लिए चाहिए। पेशेंस टेस्ट करेगा, जिन लोगों को एक साल तक शेयर खरीदने के बाद छह महीने तक नहीं देखने की आदत है वो शांति से इस स्टॉक को खरीद कर रखें। आ, ये भी स्टॉक उसी तरह से धीरे-धीरे बढ़ेगा जैसे आईटीसी बढ़ा है, उसी तरह से धीरे-धीरे आपको रिटर्न देगा, लेकिन वायदा कारोबार में खरीदने के बजाय डिलीवरी खरीदकर शांति से रख लें। 112-13 के आसपास है, अगर नीचे आए 100 के नीचे और ऐड करें, अक्यूमुलेट करें। टारगेट जो है इसके 140, 155 और 180 के टारगेट के लिए, इन तीन टारगेट के लिए आपको अक्यूमुलेट करना है, धीरे-धीरे खरीदना है, आज के आज के लिए नहीं, ये पूरे एक साल के लिए और प्योरली इन्वेस्टर्स के लिए, न कि एफएनओ ट्रेडर्स के लिए। जी दीप।
बिल्कुल प्योरली इन्वेस्टर्स के लिए, ना कि एफएनओ ट्रेडर्स के लिए, बट खरीदारी आप इसको करके चल सकते हैं। AB Capital आईटीसी जैसे सुस्त था बट फाइनली चला, वैसे ये भी चलने की तैयारी में है। बाय द वे एक खबर।